Hello everyone, welcome back to my YouTube channel unboxing burner. जिस फ़ोन की आज हम लोग unboxing करेंगे वो है इन्फिनिक्स का Hot 11। Infinix का Hot 11 की unboxing वीडियो भी आज मैं सबसे पहले आप लोगों के लिए ले आया हूँ। विदाउट एनी डिले वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फ़ोन की प्राइसिंग के बारे में भी आपको एंड पे बताऊँगा। तो अगर हम लोग सबसे पहले बॉक्स पे देख लें तो आपको पता है आ, सिंपल सा बॉक्स है, Infinix Hot 11 यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके अंदर जो प्रोसेसर है वो जी सेवेंटी गेमिंग प्रोसेसर है। मेरे पास जो ये वेरिएंट आया वन ट्वेंटी एट जी बी इसकी मेमोरी है और फोर जी बी इसकी रैम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी सिंपल Hot 11 लिखा है। विदाउट एनी डिले जी मैं इसको करता हूँ अनबॉक्स। देखते हैं हमें बॉक्स में क्या क्या चीज़ें साथ मिलती हैं। और ये है जी हमारा फ़ोन, रंग बिरंगा सा, वाइट और वाइट है और ब्लू है। खैर ये भी मैं आप लोगों को कलर दिखाता हूँ, इसको भी रखते हैं यहाँ पे साइड पे। बाकी देख लेते हैं हमें क्या मिलता है। ये जी हमारा आ, चार्जर है, सिंपल है, फास्ट चार्जर नहीं है। और ये इसकी केबल है, नो हैंड फ्री। और ये जो है कुछ स्टिकर वगैरह। अच्छा, ये इन्होंने जो है वो सिम डालने के लिए पिन भी इसके अंदर डाली हुई है। और उसके अलावा क्या है, अच्छा कवर भी है, कवर भी दिखा देते हैं आपको। हमेशा की तरह डॉलर का स्टिकर ये भी आपको साथ मिलता है। और ये आ गया जी कवर, और ये सिलिकॉन कवर है, अच्छी क्वालिटी का। इन सारी चीज़ों को मैं रखता हूँ साइड पे। और अब हम बात करते हैं फ़ोन की। तो हाँ, फ़ोन का मैं ये कवर भी उतार लेता हूँ। यहाँ पे इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह लिखी हैं, ये मैं आप लोगों को आगे जाके वीडियो में बताता हूँ। सबसे पहले अगर मैं इसकी आपको बैक दिखा दूँ तो आप देखें, आ, दो कलर्स में ये वाइट है, देन यहाँ से थोड़ा सा ब्लू होता है और फिर यहाँ पे डार्क ब्लू। ये इसका फिंगरप्रिंट अनलॉक के लिए, और यहाँ पे इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग भी हुई हुई है। बैक पे इसके तीन कैमरे हैं और अल्ट्रा नाइट जो है वो इसके ऊपर लिखा हुआ है। अगर आप लोगों को यहाँ से नज़र आ रहा हो, ये देखें अल्ट्रा नाइट इसके ऊपर इन्होंने लिखा हुआ है, ड्यूल कैमरा। फ़ोन को मैं करता हूँ ऑन और उसके बाद फिर आपसे मिलता हूँ। ओके जी, फ़ोन जो है हम लोगों का वो ऑन हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, इसका डिस्प्ले का रिस्पांस भी अच्छा है, बहुत ज़्यादा बुरा नहीं है, अच्छा रिस्पांस है। बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है क्योंकि ये 120 हर्ट्ज़ और इसके 60 हर्ट्ज़ इसकी स्क्रीन नहीं है। अगर मैं इसके स्क्रीन के साइज़ की बात करूँ तो 6.6 इंचज़ की इसकी स्क्रीन है, एच डी प्लस। कलर्स जो हैं वो फ़ोन के अच्छे हैं। अगर मैं ब्राइटनेस इसकी एक दफ़ा फुल कर लूँ तो ये इसकी फुल ब्राइटनेस है, आप लोग वीडियो में इसको देख सकते हैं। और इसके अंदर जो प्रोसेसर डाला हुआ है जी सेवेंटी गेमिंग प्रोसेसर इसके अंदर डाला हुआ है।
और इसका जो है मैं पबजी टेस्ट भी करूंगा और अपने चैनल पे अपलोड कर लूँगा, वहाँ पे आप जाके देख लीजिएगा कि इसके अंदर पबजी कैसे चल रही है, क्योंकि आजकल हर फ़ोन पे हर लड़के ने पबजी ही खेलनी होती है, जो सबसे मेन गेम होती है। तो देख लेते हैं इसके अंदर भी पबजी कैसे चलती है। कुछ दिनों में इसके पबजी की वीडियो अपलोड कर लूँगा, तो जी सेवेंटी जो इसका गेमिंग प्रोसेसर है उसका रिज़ल्ट आप लोग देख लीजिएगा। अगर इसकी बैटरी की बात करते हैं तो इसकी बैटरी सबसे ज़्यादा अच्छी है, पाँच हज़ार दो सौ एम ए एच की इसकी बैटरी है। और पाँच हज़ार दो सौ एम ए एच अभी तक जितने भी फ़ोन मैंने अनबॉक्स किए हैं सबसे ज़्यादा बैटरी इस फ़ोन की है पाँच हज़ार दो सौ एम ए एच, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक बैटरी टाइम देने वाली है। ये जो Hot 11 है इसके अंदर ड्यूल स्पीकर्स हैं, ठीक है, दो स्पीकर्स इसके अंदर हैं। और यहाँ पे देखें इन्होंने लिखा हुआ भी है, ठीक है, ये देखें dual speaker, cinematic dual speaker with D T S. So इसके अंदर ड्यूल स्पीकर हैं। अगर इसके फ्रंट कैमरे की मैं बात करता हूँ, ये वाला जो कैमरा है, ये जो इसका फ्रंट कैमरा है ये आठ मेगापिक्सल का इसका फ्रंट कैमरा है, ठीक है। और अगर मैं इसके बैक कैमरे की बात करता हूँ तो तीन कैमरे इसके बैक पे लगे हुए हैं और जो इसका मेन कैमरा है वो थर्टीन मेगापिक्सल का इसका बैक कैमरा है। इस फ़ोन के अंदर फेस अनलॉक भी है और फिंगरप्रिंट से भी ये अनलॉक होता है, दोनों फंक्शंस हैं इस फ़ोन के अंदर। फ़ोन की जो फील है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, हैंडी फील है, आ, बहुत ज़्यादा भारी नहीं है, लाइट वेट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अनलॉक का बटन है, लॉक अनलॉक का बटन है, यहाँ पे वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन है, यहाँ पे आप अपनी सिम वगैरह डाल सकते हैं। नीचे अगर हम लोग आ जाते हैं, यहाँ पे स्पीकर है, ये आपकी चार्जिंग के लिए, ये आपकी हेडफोन के लिए, और ये आपका छोटा सा यहाँ पे इन्होंने माइक भी लगा दिया है। अगर मैं इसकी प्राइस की बात करता हूँ, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी एक सवाल होता है हर बंदे का कि यार इस फ़ोन की प्राइस क्या होगी, तो इसकी प्राइस जो है तकरीबन चौबीस या पच्चीस हज़ार रुपये की होगी, इससे ज़्यादा का फ़ोन ये नहीं है। जो मुझे बताया गया है चौबीस हज़ार पाँच सौ, तो हो सकता है थोड़ी सी कम हो, चौबीस हज़ार हो जाए, हो सकता है थोड़ी सी ज़्यादा हो, पच्चीस हज़ार हो जाए, तो इससे ज़्यादा नहीं होने वाली। चौबीस से पच्चीस हज़ार के अंदर ये फ़ोन आपको ईज़िली मार्केट में अवेलेबल होगा। सो इसके अंदर और भी कलर्स हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप यही कलर लें, आ, लेकिन ये बजट फ़ोन है। बजट फ़ोन के लिहाज से मुझे इसकी स्पेसिफिकेशन ठीक लग रही है, क्योंकि इसकी जो बैटरी है पाँच हज़ार दो सौ एम एच जो इसकी बैटरी है वो अच्छी है। जो इसके अंदर जी सेवेंटी गेमिंग प्रोसेसर डाला हुआ है वो भी आ, अच्छा है, आपको गुजारा कर जाएगा। प्लस इसके अंदर ड्यूल स्पीकर्स भी हैं, फेस अनलॉक भी है। तो ये टोटली फ़ोन की डिटेल्स हैं। और अगेन अगर आप लोग फिर प्राइस का अगर सोच रहे हैं तो मैं फिर बता रहा हूँ, चौबीस से पच्चीस हज़ार के अंदर ये फ़ोन आपको इजीली मिल जाएगा। मिलते हैं जी किसी और वीडियो में। आ, आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, आ, वीडियो को लाइक करें, एंड तक देखें, कमेंट्स में भी मुझे बताएं आपको वीडियो कैसे लगी, फ़ोन कैसा लगा, और इसी तरह सपोर्ट करते रहें ताकि हम लोग जो है आपके लिए Exclusive Unboxing की वीडियोस इस चैनल पे अपलोड करते रहें आप लोगों के लिए। आ, मिलते हैं जी किसी और वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।